इसके जो important प्रश्न है उसको हम आसान से सब्दों में समझने की कोशिस करते हैं तो आईए स्वागत है आपका मेरे चैनल पर आपका इस वीडियो में हम सुरूर करते हैं इस वीडियो को तो सुरूर करते हैं इस सीरीज को लेकिन इस स्रीज में आपका जो पहला प्रश्ण है बहुत ही ज़्यादा इंप्रटेंट है इसको समझना पड़ेगा आपका बच्चो प्रश्ण का नाम है कि सिक्षा का अर्थ क्या है या फिर सिक्षा से आप क्या समझते हैं ठीक है तो यहाँ पर दो प्रश्ण है कि सब्ज़ते क्या एडूकेशन के लिटरणी मिली गया निशाबधिक अर्फ की बातकर इश सिक्षा की तो कहा जाता कि शिक्षा को आगण रेजीम में हम एड्यूकेशन के च attractive एडुकेशन लेटिन भासा के एड॥केटं डूप्ति सब्त से बना हैं और हया और dat को सा एक मतलब अंदर से डिको का मतलब बाहर निकालना या विकास करना अर्थाथ हम कहा सकते हैं कि बालक के अंतर नहित एक बच्चे के अंतर जो आप अल्रेडी सक्तियां हैं जो उसकी ताकत है उसको बाहर निकालना या उसका विकास करना ही सिक्छा का कार्य होता है तो सिक्छा क के अर्थ की बात करें, बालक के अंतरना हिद गुणों या सक्टिओं को बाहर निकारना या विकास करना, यही कहा है बत्चों, education सब्द का अर्थ हुआ, इसके दिए गए, वर्ड की अनुसार, तो education सब्द का अर्थ है, अगर आप से पूछे। सिक्षा को अंग्रेजी में एडुकेशन कहते हैं एडुकेशन लेटीन सब्द के एडुकेटम से बना है एडुकेटम ए प्लस द्यूकों से बना है एक अर्थ होता है अंदर से ड्यूका का अर्थ होता है विकास करना या बाहर निकालना अर्थात इस सब्दों के अनुसार हम कह सकते हैं कि सिक्षा यानिक एजुकेशन का क्या अर्थ है कि बालक के अंतर नहीं सक्तियों या ताक्तों का या फिर उसके गुणों का बाहर निकालना या विकास करना यहाँ पर बात हो गई एजुकेशन के अर्थ की तो आप क्या समझते हैं यह एक द्यूमुखी प्रकिरिया है यहाँ पे एक सिक्षक होता है एक सिखने वाला विद्यार्थी होता है और आप लिखी कि सिक्षा जो है जीवन परत में चलने वाली प्रकिरिया है हम सिक्षा हर एक जगा पे हर एक वस्तू से हर एक व्यक्ति से हम प्राप्त कर सकते हैं अपने समाज से आसपड़ों से अपने परिवार से अपने विद्याले से अपने दोस से तो यह लिखी कि सिक्षा से आप क्या समझते हैं बाकि सिक्षा का अर्थ यही हुआ कि बालक के अंतर नहीं सक्तियों का विक क्सिंप्ट हमने अभी तक देखा कि सिक्षा का मतलब दपन के अंतरा इसका concept क्या है अतुम में आप कहते vaccinsy को सिक्षा का का करई करता क्या क्या है सिक्षा को यहां पर बहुत न आच्छे तरीके से दिया गया आप इसको ज़रा दो मस जानी चली सिख्चा एक समाजी कर रहे हैं सिख्चा एक समाजी कर रहे हैं सबसे बहतरी मुझे पर्सनली रखता है जैसे खान सर देखिए ओजा सर देखिए विकास दिबिकृती हिमानसी में यह लोग क्या करते हैं बहुत ही बहुत ही समाजी कर रहे हैं लोगों को सिख्च तो पहला तो सिक्चा मानों का विकास करता है व्यक्ति सिक्चित होता है उसके मानों अपने आप डैबलब हो जाता है उसकी सोच बदल जाती है उसके रहने का तरीका विक्सित हो जाता है तो सिक्चा क्या करता है बच्चो मानों का विकास करता है सिक्चा एक समाजी कार है बे की तरफ ली जाएगे निरंद्र चलने वाली प्रै Waarक्रिया सिख वर्तमाने की एक मांग है डिमांड है मोस््ट इंप्वर्टेंड है बच्चेश इक सतत प्रै करिया है सिक्षा एक अविवरिधी है बच्चो सिक्षा द्यू मुखी प्रकिरिया है सिक्षा मार्ग दर्सन द्यू मुखी का मतलब यहाँ पर एक सीखने वाला और एक सिखाने वाला सिखाने वाला में समाजी भी हो सकते है आपकी गुरू, आपकी अध्यापाग, माबाब दोस कुछ भी हो सकते है सिख्षा कया बच्चो एक मार्ग दर्सन है वो पत दिखाता है, वो रास्ता दिखाता है जिस पे चल के विद्यार्थी, सिक्षार्थी अपने लक्ष को पराप करता है अपने जीवन को प्राप करता है अपने परमात्मा को प्राप करता है तो सिक्षा क्या बचो एक मार के दर्सन है हमने दो प्रशन है आप देखें चलिए नेक्स देखते हैं कि सिक्षा का संकुचित अर्थ बताईए अब यहाँ पे दो प्रशन आपको मिलेगा पहला प्रशन और सिक्षा का व्यापक और तोनों को एक साह समझना पड़ेगा अगर मैं आपसे कह दूँ कि सिक्षा एक ऐसे प्रक्रिया है जिसको आप केवल विद्याले में प्राप कर सकते हैं केवल अपने सिक्षा को दोवारा प्राप कर सकते हैं और व्यापक का मतलब broad band है, broad मतलब जो उचे level की सोचता हो, और broad level में आप क्या सोचेंगे, broad level यानि कि व्यापक अर्थों में आप समझेंगे, कि सिक्षा के वाल स्कूल में हो नहीं, के वाल एक सिक्षक से नहीं, सिक्षा को आप कहीं से प्राप्त कर सकते हैं, अपने समाज से, आसपडो से, मतापिता से, दोस्ते, भाईबन से, कहीं से प्राप्त कर सकते हैं, और सिक्षा इंसान जन्म लेने के बाद से मृत्यू तक चलती है, और संकूचित अर्थ कहता है, कि सिक्षा जब तक आप की स्कूल में है, तब ही तक चलती है, तो यहां पे डिफ्रेंस हो गया, अब आईए हम समझते, तो संकूचित का मतलब क्या हुआ,kar सिक्षा के वल स्कूल में प्राप्त हो सकती है, दाखिले के बाद प्राप्त होती है, सिक्षा दोबरा प्राप्त होती है, सिक्षा को यह हो गया इसका व्याप पकर से अब आजिए ज़रा देख लेते हैं कि आपकी बुक्स में क्या लिक है संकुचित अर्थ में सिक्षा केवल चार दीवारी तक ही सीमित रहती है उसका संब्द बालक को विद्याले में परदान देने वाली सिक्षा से दूसरों सब् जब बालक को एक पूर्व निश्चित योजना के अनुसर व्यसक वर्ग से निश्चित काल और निश्चित पंदती से निश्चित अर्थी और निश्चित घ्यान मतलब पुस्तकिय घ्यान की बात की जा रही है अट quieresow चलिए आप एक चीज छुटा है, missing है बच्यों, तो उसे हम सिच्छा के संकुचित अर्थ के नाम से पुकारते हैं, ठीक है बच्यों, वास्ता में इस प्रकार के सिच्छा से क्या होता है, पुरुष्ट की अग्यान तो हो जाता है, लेकिन आपका सर्वगे की complete development नहीं हो पाता, आप अर्थ में सिच्छा का मुख्या स्थान होता है, सिच्छक का मुख्या स्थान होता है, और सिच्छाती गौण सिच्छक से आसे है, मतलब यहाँ पर teacher primary होगा, जो विद्यार्थी है, वो secondary होगा, चलिए, सिच्छा के व्यापक अर्थ के अंतिकत, जीवन के परतेक पहलु आ वास्तों में वहीं शिक्षा हैं यहां पह अ कि गही है जा लिए आगे लिखा करेंन फिक्षा कешь का लींग करू पर सुट लए बात है जेवन चलती रहती है और जीवन में और फ्रहत परेक अनुवह में बंडार में वुर्धी होती इस जीवन के मुख्य साथ कहा जाता है व्यक्तिकों संपूर्ण जीवन का विकास दो बातों पर निर्भड करता है कौन सा है व्यक्तिकत और समाज व्यक्तिकत का मतलब जो आप अपने यहां पर देखिए पैत्रिक संस्कारों द्वराप्त होते हैं उसके विकास समाज का भी युगदान रहता है व्यापा करत ऐसी प्रकिरिया है जिसे बालक व्यक्तिकत का विकास करता है और जीवन पर अनुवह सिंपल सी बात यही है कि अपने जीवन से लेके मिर्टुय तक चलती है परिवार से माबाब से सबसे सिखते हैं उसे सिख्चा कहते है यह इसका से लिखी गई है एजुकेशन के अर्थ के बारे में लेकिन हमें यहाँ परिभासा देना है तो हम परिभासा देख लेते हैं और आडम्स ने क्या परिभासा दिया सिख्चा एक ऐसी सूनिस्चित प्रकिरिया है जिसमें एक व्यक्ति का विकास करने है तू उस पर दूसरे व्यक्तित्तु का मन, वाड़ी व कर्म द्वारा प्रभाव पढ़ता रहता है ठीक है यह सिख्चा की परिभासा दिये जॉन डिवी ने बहुत ही बहतरी परिभासा दिया जॉन डिवी का जरूर याद रखिएगा क्योंकि कई बार आपसे पूछा जाता है जॉन डिवी वह इ hasta Karma टेकल अभी तो उन्हस करना पड़ेगा बाकी छोड़े चोड़े डेफिनिशन भी आपको आपको यहां पर दिये गाता है कि सिख्चा वह अप्र कि लिए है जो सिख्षित्वयक्टिऑन की कार्यों में अंतर ला सकती है मतलब कोई ये कार्य है अगर सिख्षित व livres करे सिक्छा के विस्तार अभी पर्याप कर सकते जाइं, सिक्छा दर्सन तो आपना देखा सिक्छा दर्सन, सिक्षा समासास, सिक्षा मनु विज्ञान और साचिक प्रसासन व संगठन ये सारे क्या है बच्चों? सिक्षा के छेत्र कंथर का दाद है. चलिए, अब हम यहाँ बेँ बात कर लेते हैं, सिक्षा, अगला प्रशन देखेंगे हम बच्चो कि सिक्षा विज्ञान है अथवा कला है मानली साफ से पूछते कि सिक्षा विज्ञान है अथवा कला है अथवा की जब बात होती है तो आपको कोई एक चुझना है वास्तव में सिक्षा विज्ञान भी है शिक्षा एक कला भी है लेकिन आपको इसमें एक discussion करना है कि आप किसको पहले prefer करेंगे शिक्षा को आपकी सोच में क्या है विज्ञान है अत्वा कला है कोई एक को आपको च्यूज करना है तो देखिए इसको थोड़ा सा थीरी है अपने सब्सको समझने की देखिए कोई भी बीएट का कोर्स हो ना जब हम discuss कैसे कैसे समझेंगे तो आपका भी concept के लिए और मेरा भी concept के लिए मुझे और अच्छा लगए मुझे average अच्छा लगए इए आपको भी ऐख्या लगए अब यहाँ प्रश्न उठता है कि सिक्षा कहा तक विज्ञान की अन्यवारे विश्सताइं पाई जाती है यदि तठस्त रूप से देखा जाए तो हम कहा सकते हैं कि सिक्षा को विशूत विज्ञान की स्रेडी में रखा जा सकता है मतलब स्रेडी में तो रखा जा सकता है लेकिन सिक्षा के सिधान्त नो तो सरोभौमिक और नहीं अंतिम है वे समय समय पर समय ओमकाल के साथ साथ परिवर्तित होते रहते हैं ठीक है जिसे विज्ञान कहने है वह आप जिसे गुर्दवाकर्शन नियम यह सिधान्त है तो आप इसको बदल नहीं सकते हैं जबकि सिक्षा के जो नियम और खानूने जो उसके कॉंसेप्ट है वो समय समय पर परिवर्तित किया जाता है जैसे एक्जांपल की तोर पे इस अभी के दौर में सिक्षा में हम बहुत ही ज्यादा बच्चों के फीजिकल एक्टिविटीज पर हम उसके प्रैक्टिकल को हम बहुत ज़्यादा फोकस करें जबकि इसके पहले कम तो थोड़ थोड़ बहुत पर चेंजिज आते रहती हैं इसके अतरिक सिक्षण अर्थात सिक्षा परदान करने में विभिन रीतियों नीतियों पद्धतियों को अपनाना पड़ता है सिक्षा रखता है मतलब कम्प्लेट विज्यान के स्रणी में नहीं रख सकते लें हां सिक्षा को हम कला की रूप में जरूर रख सकते हैं अब इसको देख लिए यह बिल्कुल एक आर्ट है लेकिन उसके पढ़ाने की अलग कला है और हर एक बच्चा सीक्षता है और उसके सीक्ने की अलग कला है, तो ये वास्तों में सिक्षा को मोर अबर हम एक आर्ट मानते हैं, एक कला मानते हैं, सिक्षा के स्वरूप के विशे में कुछ विद्वानों का मत है कि यह एक कला है, कला वह विद्या है, जिसका उदेश स्रिजनात्मक्ता होता है, कला के मादे से रचनाय होती है हैं कला की निद्धारित नियम कठोर बंदन नहीं होटaces कला कार Julius मुख्त होते बिल्कुल से पेंटिंग मनाने वाला व Michigan के किसी आखरती की बना सकता है उपने इच्छानुसरा बना सकता है उससे पर इधारती एक पुस्तक कितना ग्यान पराथ कर सकता है वो बिल्कुल मुग्त है जरूर नहीं कि वो किवल कि पुस्तकी एक ग्यान पराथ करे या फिर किवल पढ़ाई वो अन्य छेत्र में भी जाकर अपने सिक्षा ग्रहण कर सकता है योगा में कर सकता है डांस में कर सकता है फैशन में कर सकता है कु को यह इसके बारे हैं पता कि एजुकेशन के वर्क अफ एजुकेशन सिक्षा के कारियों का वर्किकर कितने कारियों में भाट सकते हैं तो आप सबसे पहले आई जरह हम इसकी क्लासिफिकेशन या वर्किकर करते हैं इसके कारियों की तो हमने एक यहां पे इसका बहुत अच्छा काम करें, तो सिक्षा एक समाजिक कार है, no doubt, ठीक है, समाजिक कारियों के अंतरगत, समाजिक भावना, ठीक है, एक देश प्रेम की भावना उत्पन करना, समाज के परति जागरू करना, समाज को जानना, समाज को बहतर बनाना, इन सब की भावना को जागरू करना एक सिक्षा का कार है चलिए संस्कृतिक कारे भी है सिक्षा एक संस्कृतिक कार है सिक्षा के इस कार के अंत्रगत संस्कृतिक नीधी की सुरक्षा करना संस्कृतिक का विकास करना तो उसको विकास करना क्या है बच्चो सिक्षा का एक विकास का कारे है और सिजनात्मक्ता कारे creativity ठीक है creativity मतलब थोड़ सा यहां देगे हास्त कला का उद्योग हाथ से अच्छी कढ़ाई बुनाई या फिर इस बात की मुझे उम्मीद है एक और बच्चो व्यक्तिकत अवं समाजी कारे है व्यक्तिकत कारे है मतलब यसे आपके जीवन में जीने के लिए पैसे की requirement होती है तो आपको व्यवसाई के योग बना दे रहा है आपको काम करने के योग बना दे रहा है और आपके सारी का भी मतलब अच्छे से सोचने लगे अच्छे से दिखने लगे तो इन सब चीजों का भी विकास का कारे करता है सिक्षा अब आईए अगरा प्रशन बच्चो मानो जीवन में सिक्षा के उप्योगीता की बात करें कि मानो के जीवन में सिक्षा कितना important से बहुत ही जाए important है आप सिक्षा है और किसी इंसान के नेतिकता आ जाई फिर तो वो बस स्वर्ग को प्राप्त कर गया सिक्षा जीवका पार्जन का एक महतपूर आधार भी है बिल्कुल सही है मनुष से एक समाजिक प्राड़ी है बाला के समाजिकरण में सिक्षा की महतपूर भूमिक है तो प्राद़ी यह कि सिक्षा मानौ जीवद के लिए है फिर फिर्षे वही बात है इन्सान को समाजिक व resilient बनाता है उसके नेतिक का विकास करता ، उसके सारणी की विकास करता है, मानसी की विकास करता है, बहुत सारे विकास करता है, तो यह सारे चीज़ा क्या है अभी है, सिक्षा की उप्योगिता है मानौ जीमिन के लिए, चीक है, चलिए, सिक्षा की उप्योगिता है, महातों बताईए, फिर से वही बात की जारी, एकी को दूसरे तरीके से पुछा जा रहे है ठीक है आप देखिये फिर से व्यक्तित्व के निर्माण में सहायक है मनुस्य को सब भी बना दिये ठीक है सब्दों बात वाइए बस सब्दों का हेर फेर है अब यह बड़ा असपस्ट बहुत ही बेस्टरिन सवाल है और इंपॉर्ट याद रखना पड़ेगा, देखे, अनेक शिक्छावादियों के नुजर, शिक्छा क === दू मुखरी homme परिक्रिय इन विध्वानों का यक तान है, दू मुखरी ह !! का कहरने का मतलब यह है, कि शिक्छाप्राप्थ करने के लिए आप दो चाहिए, दो लोग चाहिए, मतलब दो चीज़े होनी चाहिए, पहला एक सिक्षक, दूसरा सिक्षार्ती, एक सिखने वाला, दूसरा सिखाने वाला, यह है, सिक्षा प्राप्त करने के लिए अध्यापा एक कम सिक्षार्तों के बीच, विचारों का आदान परतान होता है, और दोनों का प्रभाव एक दूसरे पर पढ़ता है चलिए यह तो हमें भी पिता है सिक्षा की वह प्रक्रिया अध्यापकर इसलिए यहां दो ध्रुवी है दो ध्रुवी का मतलब एक चांट पर तो होगा ही होगा उसके साथ उसका पाठी करम भी है पार्ठीक्रम का मतलब अब math की सिक्षा लेगा, science की सिक्षा लेगा, विज्ञान की सिक्षा लेगा, खेल की सिक्षा लेगा, किस की सिक्षा लेगा और पार्ठीक्रम के साथ-साथ उन्होंने कहा कि त्री मुख्यों मतलब इसके अलावा भी जैसे वातावरण, वातावरण पर कभी असर पड़ता है, माहौल का भी असर पड़ता है, तो यहाँ पर कहा था कि अध्यापक छात्र के साथ पाठिकरम भी एक तीसरा मुख है, तीसरा इंपोर्टन फैक्टर है, तो इसलिए उनके शिक्षा को त्री मुखी है कहा था, आपका क्या मत्थ है, आपको लगता है सिक्षा दू मुखी है या फिर त्री मुखी है, मैं परसनली मेरा भी यह यह उनके अनुसार सिक्षा तीन अंग है, अध्यापक छात्र वं पाठिकरम, इन तीनों में से किसी भी एक अंग के आभाव में सिक्षा की प्रक्रिया संपन नहीं हो सकती, डेवी के अनुसार सिक्षा इन तीनों ध्रूवों पर प्रस्पर प्रक्रिया का परिड़ाम है, इन तीनौ ही अंगो का शैचिक प्रक्रिय का इंत्रकत समान महत्व है, जितना सिक्षक का महत्व है उतना ही बाठेकरण का बह commend है, सिक्षण परदान करने वाले मानिवी अंगो को अध्यापक कहते हैं, सिक्षण देने वालों को, इसका कारे बालक को कि अस्तर योगेता आधिक अनुरूप सिक्षड की योजना बनाना होता है और सिक्षड की विवस्ता यहां संचालन करना सिक्षड करना होता है तो मतलब आप कॉंसेप्ट यहां पर समझेए सिक्षड के दो धुरूवी का अर्थात सिक्षा में सिक्षार्ती और सिक्षक दो अत्त महत्त पूरंग है और जॉन टीवी ने कहा कि नहीं ये त्री मुखी है इसमें सिक्षक, सिक्षार्ती के साथ पाठेकरम एक तीसरा भी अंग है समझ में आगई बात जलिए अब यहाँ पे देखिए सिक्षा जीवन प्रयत्त चलने वाली प्रक्रिया है इस कतन को स्पषक करी यह तो बड़ा असान है जब हम इस परिथवी पे आते हैं हमें चलना नहीं आता, हमें बोलना नहीं आता हमें खाना नहीं आता, हमें पीना नहीं आता हमें बाते करना नहीं आता और हम उस समय से यह सीखना सुरू कर देते हैं हम पहले अपने घरवालों को पहचानते हैं जानते हैं फिर उसके बाद हम देखते हैं कि क्या सही है क्या गलत है और जब हम स्कूल में अडमिशन नहीं लेते हैं पहले हमें समझ जाते हैं कि क्या सच है क्या जूट है चूरी गलत है तो यह सारी चीज़ा क्या है बच्छो सिक्षा जर्म से लेकर अम्रितु की बात करी स्कूल से बाहर आने के बाद भी असल जिंदगी के अतवा तारीके हमें सीखने को मिलता है कि कैसे विश्वास करना कैसे हमारे साथ गलत हो सकता है हमें कैसे अपनी बचाओ गर नहीं है तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि सिख्षा क्या है बच्चो सिख्षा एक जीवन परत्य में चलना वाली प्रक्रिया है और इसको रिफेरेंस में आप अपने सब्दों में लिखिए यहाँ पे एक जी एम से म तो आपको आप साइकल चलाते हैं गिरते हैं उटे बैटे आप चलाते हैं तो आप साइकल चलाते हैं आपके वहवार में परीवारत लेकर परीवारते हैं कि सिख्चा इन तीन के अंद्रियों के चरित का निर्मार करती है तो सीखना और इसमें सिख्चा में बच्चो सिख्चा में आपके अंतर सक्तियां बाहर आती है इसका मतलब आप ये चीज़ें समझ आते हैं क्या सही है क्या गलत है नैतिक अनैतिक सब बयाहता, समाचिक, जबकि कोई प्रकिरिया, जो आपके व्हाद में प्रिवर्टन लाती है, अधिकर में लाते हैं, इन तीन में से एक प्रश्ण आपको आना ही आना है केवल इसी तीन पॉइंट के बात करो सिक्षा के प्रमुक्ष स्वरूप क्या है सिक्षा के आपचारिक एवब अनपचारिक स्वरूपों को अस्पस्ट करिए अत्वा सिक्षा के स्वरूप नियमिद अनियमिद सिक्षा को अस्पस्ट करी यह बहुत अच्छा प्रश्ट है अब आईए इसमें आपको क्या दिया गया है कि सिक्षा के विभिन रूपों में अपना कारे संबन करता है सिक्षा के जो रूप अत्वा प्रकार है आपचारिक अब इको ज़रा समझ जाए आफचारिक और अनपचारिक तो बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट है ठीक है इसको पर्सनल देखेंगे इसको अलग-अलग से पर्त्यक्ष भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है अब यहां पर उद्देष से निश्चित होता है कि हम इस उद्देष से के लिए पढ़ रहे हैं जैसा किसी को डॉक्टर बनना है या फिर किसी को एंचिनियर बनना है मतलब आप विद्या ले जा रहे हैं आठीवी क्लास की पढ़ना है चाचीवी क्लास की पढ़ना है आपका उध्यसर स्कूल में जाएंगे तो जब निष्चित अस्थान निष्चित होती है कि आपको वही करना है तो इस प्रदार के सिक्छा को हम नियमित सिक्षा या फिर आपचारिक सिक्षा कहते हैं अब अनियमित और आपचारिक सिक्षा अब आप सोच रहे होगे अनियमित और आपचारिक सिक्षा कैसे होती है जैसे यहाँ पर देखिए आई एक वाइए इसको पढ़ लेते हैं ठीक है निश्चित समय पर निश्चित रूप से निश्चित वातरण में किसी विश्यस व्यक्ति द्वारा दी जाती है इस सिक्षा की विश्यस्ता है कि यह मनुष्य समाज रास्ट्र की और सक्ताओं की पूर्ती है या सिक्षा ग्यान व्यवस्थित करती है था बालकों के किसी व्यवसाई के योगे बनाती है ये निस्चित की बात होगी अनिस्चित या फिर अनियमित की बात करें इसमें क्या है अनियमित सिक्षा की यहां पर बात करें यहां पर अनिस्चित है जैसे कि माल लीजे या कुदते बैठते खेलते कुदते इस पकार के सिक्षा जब वो प्राप्त करता है तो उसके हम क्या कहते है अनिश्चित सिक्षा या अन्यमित सिक्षा गयते हैं चलिए वही प्रत्यक्ष की बात करें तो जब विद्यार्थी को किसी सिक्षक के दवारा किसी पुस्तक के दवार किसी स्कूल के दवारा organismh YA होती है उसे हम tortekta किक जब अब आप जहां पर देखिए कि कि विद्ध्यारति सिक्षिंग के जो टीचर के सामने बैठके बढ़ेगा छली यहां पे बहुत यह अच्छा प्रस्त ने कि पर्थेक्ट शिक्षा और अप पर्थेक्ष शिक्षा दोनों दूसरे एक दूसरे के पूरक हैं कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि आपको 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 घर के पापा आपको पढ़ा रहे तो वह आपको समझा रहे हैं तो वहां परत्क्सिक्षा काम करे गालंगा इं परिक स्कत्त है हुआ है यह बहुत अच्छा सवाल ऐसे में पूछे अब बताब अभिकरण को हम अंग्रेजी में कहते हैं एजेंसी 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 कहते हैं तो अजेंसी मतलब जहां से हमें सिक्षा पराप्त होती हो तो यहां पर पहले इसके परकार देखिए फिर आपको अच्छा समझ में आएगा यहां पर सिक्षा के का मतलब का उन से होता है आपचारिक का मतलब जहां पर अस्थान निस्चित हो सिक्षक निस्चित हो मतलब विद्याले की बात की जाएगी वहीं आपचारिक की बात की जाएगी आपका समाज आपका परिवार आपका परिवसी आपका अभिक्रण के अंतराएगे सिक्षा का सक को देख लेते हैं कि यहां पर क्या का है कि सिख्चा के अभिक्रण अत्वा साधन से आप क्या समयते हैं अच्छा आप बताई कैसा लगा वई तक आपको वीडियो कैसा लगा सिख्चा का साधन या अभिक्रण सब्द एजेंसी का हिंदी रुपांतर है मतलब देने वाली सस्ता संस्ता वह या व्यवस्ता विधाय को कि नियम अंदर का परयोग किया दा है अब यह कह रहे हैं डाक्टर सुबोत अधावत ने इस सिख्चा के उद्देश की प्राप्ति के प्रत्न में अनेक छोटे-छोटे उपकरणों का परयोग किया जाता है इन् समाज किया सिख्चा का साधन है तो इस सब को सिख्चा का साधन या सिख्चा का अभिकरण कहते हैं आपका परिवार आपका राज्य आपका समाज आपका स्कूल आपका घर सारे क्या है बच्चों सिख्चा का अभिकरण है अभिकरण का मतलब जहां से भी हमें सिख्चा वात्तावञन और मनुष्छी की सिक्षा का सादन परंतु इस परअवरन में लृ भालigen की सिक्षा पराख wijक जैसे वज है कर oh विद्याले saag permit Church the Church इहांपर Church ना कह़िए कि आप कह लीजिए कि धार्मिक संस्था हैsalon Presea Chan चर्च का मतलब किवल आप पडिक्छा करें आप मदर्स मखटब आसर्म गुरू कुल्स पिपनितर कुल द्शुमारी शीक्छा का फिकरन लेगार कोठार, प्रच्छा का प्रमुख अंग, प्रेस , व्यवसाय ठाए। जो डिपोर्टिंग करते हैं, कितना शुक्छा व्यवसाय करना सार्वजनिक जीवन, मन्द रोहन नियंट फिल्मों सिक्षा मिलती है तो यह सारी चीज़ें क्या वच्छा के अभिक्रण अनेक है उनका अध्यान करना भी तो इसको कुछ रूप में वरगिक्रा कर दिया कुछ क्लासिफाइड कर दिया है जैसे पहला है अब अभिक्रण और अभिक्रण किया है अपचारी को प्रकास डालते हैं पर दिखा भी आपका प्रस्वन है, कि आपचारिक अभिक्रन पे प्रकास धालिए, ठीक अब आ यह वह प्रकास डलते हैं, टाउट शमार रहते हैं, प्रकास बढ़ गया, चलिए, सिक्छा का अभिक्रन वे संस्थाएं या स्थान या स्थल होते हैं, जहां नियमित रूप से सिक्षा परदान अर्थात सिक्षण की विवस्ता होती है जहाँ पर नियमित रूप से जब नियमित रूप की बात आएगी तो क्या कहेंगा आप इस्कूल इन सस्थाओं के निर्धारित निश्चित नियम होते हैं जैसे निर्धारित योगिता वाले बालक को ही निर्धारित सुल्क जमागर के विद्याले में सम्मदित परिवेस लेना पड़ता है या निर्धारित पाठिकरम का अध्यान करके निर्धारित परिक्षा में ही समलित होना पड़ता है आप तीसरी के बाद ही चोथी में जाएं आपकी particular फीस है, आपका एक exam होगा, आपका एक syllabus है, यह सारी चीज्जर क्या हैं बच्यों, आप Chuckी क्वाग मे ब burada है, इसमें सारे चीज्री निर्धारित होती है, ठीक है, इसको आपको है अपचारीक अभिक्राण पाट साला या विद्याला या पुष्टकारा है ठीक है आपका जो श्कूल है या अपचारिक सिक्ष्ट है इसको इंग्रीज में कहते है फॉर्मल एजिंसी स्पॉर्मल एजनसी सम्व एज्यूकेशिन ठीक है अब सिक्षार्थी पाड साला में समाज यहां न तो किसी को परिवेश लेना पड़ता है और नहीं निर्थाज पाठिकरम कर दुशार अध्यांद करना पड़ता है परिवार, मित्र, मंडली, धार्मिक संस्ता है, समाचार, पत्र, मंडली क्या आपको समाचार पढने के लिए कोई आपको admission लेना पढ़ेगा, entrance exam देना पढ़ेगा, नहीं देना पढ़ेगा, कोई जरूर नहीं है कि आप ही पढ़ सकते हैं, सेकंड क्लास का भी बच्चा वही समाचार पढ़के सिक्छा ले सकते हैं, प्रिवार में कोई entrance exam देना पढ़ेगा, आपकी धार्मिक संस्ता हैं, किसी भी बच्चे को कोई वी, किसी भी उमर में अपने धर्म का ग्यान कर सकता है, तो ये सारी चीज़ है क्या है बच्यों आपचारिक सिख्चा तो आपचारिक में देखा आपने स्कूल आ गया आपचारिक में आपका परिवार, मित्र, धारमिक संस्ताय, सामाचारपत, मंदुराल जनात्मक, संख्या, तीवी, टेलेविजन, सीनेमा की बात की गई अब सिख्चा के आपचारिक को तराभी करण मतलब इसको निरापचारिक कहते हैं, एक फॉर्मल, इनफॉर्मल और नौनफॉर्मल तो ये नौन फॉर्मल है, नौनफॉर्मल का मतलब होता है, देखिए, यहाँ पे कुछ चीद निस्चित होगी मतलब आपका पार्टिक्रम निश्य दो यहाँ पे देखिए इसका सबसे बहतरी एक्जांपल पता आगया है इसका सबसे बहतरी एक्जांपल यहाँ पे देख लिए फिर आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पे है दूरदर्सन रेडियो यहाँ पे मैं आपको दिखाएगा इसका सबसे बहतरी एक्जामपल होता है distance learning अब distance learning में देखे होता है कि आवास तो में नहीं तो आप चाले ही समझ में आ जाएगा distance learning में आपका course तो fix है आपका partagram fix है आपकी अओधी fix है यह सारी चीज़ways fix है आपका परिक्षा भी fix है कि यही देना है लेकिन इस बात की आपको आजादी है कि आप कहां से प्राप्त करेंगे आपका उदेश से निर्धारित है आपका समय सीमा निर्धारित है आपका पार्ठिक्रम निर्धारित है लेकिन उसका स्रोत निर्धारित नहीं है आप कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं चाहे आप टीवीबी से पड़े तो ये दोनों की दोद में किया जा रहा है अब आज इक सिख्षा की व्यवस्ता और विधि विधान के जचों मिलनी जाएंा नहीं मिल बाती है और अप्चारिक अभी किरणों दुरा व्यक्तितों का प्राणभण सिक्षा मतलब जहां पर लूग बुढ़े वो गया हैं फिर भी पढ़ना है तो इसे सीजित निर्खार्णिक का मतलब विकास में गरी हकारे की भूमी का मतलब जो आपका घर है परिवार है समाज है वो एक बालक के विकास में किस प्रकार सहायक है तो हमारा जो घर होता है वो हमारी जीवन का सबसे पहला विद्याला होता है हम जो भी संसकार से अपने घर से अपने माबाप से सीखते तो सबसे मह अगर कोई कारक है तो वह हमारा घर अर परिवार होता है तो बालक के विक्तित्व का सर्वगिण विकास में ग्रीह कार एवं परिवार के कुछ आवस्य करतब हैं जिनका पालन भली भाती किया जाना चाहिए ग्रीह परिवार एक सिक्छाम निकित भूमिका निवाता है अब य प्रकास आदी पर विसेज ध्यान दिया जाना चाहिए यह परिवार की बात की जा रही है तो परिवार आपका सबसे पहला जीमेदारी क्या लेता है आपके सहारी की विकास यानि कि आपको एक सही पौस्टिक और संतुलित आपको भोजन परदान करें परिवार ठीक है इससे आपके मन अच्छा हो जाएगा तो आप बहुत से अच्छे कारे करेंगे और मन कैसे अच्छा होगा जब आपका सरीर अच्छा हो जाएगा संरीर का विकास होगा तो आपने देख है परिवार क्या करता है उतकर तनाव से दूर रखता है आपको इर्शया से दूर रखता है आपको अच्छी जानकारी अच्छा ग्यान आपकी जिग्यासा आपकी कलपना सक्ती को प्रेरग बढ़ाता है तो आपके मस्तिस्क का विकास करता है परिवार हम सवाल देख रहे थे कि परिवार और गर किस प्रका बब किया जाता है परिवार के माध्यम से यह सारे कारे हैं बचों important कार सांस्क्रिति के आओ नैतिक विकास मैं मानता हूं कि बचों को नैतिक विकास बहुत जरूरी एक नैतिकता आनी चाहिए कि हमेंसा सच बोलना और गलत लोगों के साथ नहीं रहना जो चीजे जिसे गलत वस्तु हैं उसका सेवन नहीं करना है एक नैतिकता इंसान के अंदर आने चाहिए बड़ों की इज़त करनी है छोटों से प्रेम से बात करना है धर्म जाती के नाम पे लड़ना नहीं है इन सब का विकास बहुत जरूरी है और यह सब कैसे होगा परिवा सही होता है छटा है दोस्तों व्यवसाइग विकास अक्सर आपने देखा होगा घर में बिजनस है तो बच्चे बिजनस की तरफ ज्यदा अगला प्रश्न घर या परिवार आप चारिक सिख्चा का अभिकरण है कैसे अब यहाँ अभिकरण है कैसे अब बताएए आप कैसे ह तो देखिए सिक्चा के औन अप्चारिक साधरों में परिवार अत्वागरी का अत्यंत महत्पूर स्थान है वास्तों में परिवार समाज का लगू रूप है मतलब आप समाज का एक लगू रूप अपने परिवार को समझ सकते हैं क्योंकि यहां पे कई लोग रहते हैं सबकी अगली अपनी अपनी अलग सोच है उसके बावजूद भी सब एक दूसरे से प्रेम से रहते हैं यह समाज का एक छोटा रूप होता है परिवार समाजी के ववस्ता का आधार है आप किस प्रकार से समाज में रहेंगे अब यहां पे आपको एक पॉइंट मिलेगा रहमन ने कहा था कि दो बच्चे भले ही एक ही विद्याला में पढ़ते हों समान रूप से सिक्षकों से परभावित होते हो समान अध्यन करते हों फिर भी अपने समान ग्यान रूचियों वहवार और नैतिकता में अपने घरों और परिवारों के कारण अलग-अलग हो सकते हैं भी नहों सकते हैं तो यह हो गई यहां पे बात कि परिवार के अनवचारिक सिक्षा अभिकरण करूप में कैसे है ठीक है फिर से उसी बात को वही बात है ठीक है फिर से वही बात या रही है कि बालक का पर्थम पार्ट साला होता है हमारा घर ठीक है हमारे नैतिक हम समाजी के पर सिक्षा ट्रेनिंग मिलता है मांसी के भवात्मक की सिक्षा मिलती है अनुकूलन अस्थापित करने का मतलब क्य करता है और आग्यापाले अनुप सासन की सिक्षा ठीक नियुक्त जिक्षा यह गरीकारे के सैची करता भी ठीक बच्छों लिख लेंगे आप बहुत अच्छा यही सब है आपके गरीकारे के अंदर लेना है अगला पॉइंट यहां पर आप देख सकते हैं परोपकार और सही स जूरता का मतलब होता ना की tolerance मतलब आपको बर्दास कर ना है थोड़ी चीजे की पसंद रही है लेकिन अगले की पसंद है ऊके करफ पादन करना चाहित है करत भी सिक्षण करने कि कौन कौन से अभिकरण की सरवधिक भूमिका है कौन से अभिकरण तो बात वही होगी ना परिवार की सिक्षा की परिवार जो से ना वो सबसे important रहता है बाला को सिक्षित करने में फिर जो वही बात आगी तो वही चीज़े रिपीट होंगी तो इसलिए हम इस परिष्ट को क्या करेंगा बच्चो स्कीप कर देंगे ठीक है मतलब आप एक्जाम में मत करेंगा क्योंकि बात थे चीज़ होई है अब दूसरा पॉइंट आपने देखा परिवार पहला क्या था बच्चो परिवार उसका प्रतिवीम विद्याले में दिखायी आता है विद्याले परिवार और समाज तेखें अब यहाँ पे आप देखी समाज का लगूरूप परिवार था और विद्याले क्या है समाज का धरपड़ चूंकि विद्याले में भी ऐलग-अलग पीड़ी को इससे परचीत कराते हैं इस तरह पूर्व पूरुसों के विचार ग्यान और सिधान से आने वाली पीड़िया परचीत होती चलती हैं ठीक है यह विद्याले में हमारी सांस्कृत धरवर परंप्राओं समाजिक विरासत की रक्षा करते हैं और उसका हस्तनांतरल कर सांस्फर करते हैं सांतितियों की करते हैं और इस प्रकार हम कहा सकते हैं कि विद्याले समाज का दरपन है विद्याले ही तो दिखाता है कि समाज कैसा होना चाहिए कैसे हमारे पूरोजों ने इस समाज में जिया और कैसे हमें इस चीज़ को आखे बढ़ाना है यह सारी सीख के निसर सोजबूच के साथ कारे करना की सिख्छा पदान करना बहुश्शी में मुलों का मुलियों का विकास करना आपका फूचर कैसा होगा अभी वर्तमान में हमार अमार प्रे mesma है वह technology से वरा тран cash future कैसा किया है कि हमारा देश अभी सुगुरु बन सकता है तो इस परकार से समाज की संस्कृट्टि को नहीं पीनी से परचित कराना छात्रों को समाज की योग्य आदर्स नागरिक तक की सिक्षा देना छात्रों की चिंत अंतर के वो निड़य सक्ति का विकास करना यह सब क्या हैं व वो समाज ही करना कर सके और छात्रों को देश और समाज के दाइत निर्माह योग्य बनाना कि आपके देश के लिए भी आपका कुछ दाइत तो है समाज के लिए भी आपका कुछ दाइत तो है इसका क्या करना बच्चो योग्य बनाना अब आई समाज क्या है तो को समाज क् के लिए हम सबसे पहले कहते हैं कि समाज व्यक्तियों का समुग है ठीक है चार दो से दो अधिक लोग मिलके समाज का निरमार करते हैं और यहां पर दिके फेर चैनिस ने एक परिभासा दी ती समाज मनुस्यों का एक समुग है जो अपने अनेकों हीतों की पूर्ती केलिए अनिवार coping को बनाए रहते हैं यह वन् życie समाज है वह एक विखतियों का समुho को यह जो बी अनिवारी चीजरी है वह एक दूसरे के सयो Buddhist करते रहते हैं चीक है जैसे कि मानुचे किसी को कूछ खरीद है किसी को कुछ बेचना है फिर किसी पर कुछ कमी है या ज्यादा है इस प्रकार से हम आपस में अपने समाज को बनाए रखते उर अपने हिटों का क्या करते दोसनों निरवाह garment करते हैं इस पकाइं स element समाज एक आमुर्ट सब्द है जिससे समौ के सदस्टों के मदभाई जाने वाले अंतर स्मूंदू का बोध होता है मैकर इबन पेज ने कहा था कि समाजिक सब्सक्राइब का जाल है, मतलब क्या है, हमारे पास, یہ Network of Relationship है, सामाज क्या है, Network of Relationship है, जास जास जासे हमारे समाज बढ़ते जाता है, यहां पर कुछ और नियु परिभासाईं भी दिय गई है, स्चिक्छा संथानों के समयाओं, सहयोग प्राप्ट करना, समाज बच्चे को कैसे सिखा सकता है समाज बच्चे को सिक्षा कैसे दे सकता है समाज जो है सिक्षर संस्थानों की अस्थापना हमारी समाज में किस प्रकार के सिक्षर संस्थान होनी चाहिए उसके अस्थापना समाज करा सकता है पुस्ते कालों की अस्थापना कर सकता है सांस्कृतिक हम साहित्य सिक्षा की व्यवस्ता कर सकता है सिक्षा के साध्य साधनों समवने में एहम सहयोग प्राप्त करना हम ये का कर सकते हैं इस समाज से हम प्राप्त कर सकते हैं अगला प्रशन देखेंगे अगला प्रशन बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत असाधारार से प्रशन है जो कि आप स्वहम से लिख सकते हैं कि रास्टी एकाकी करण का मतलब क्या होता है तो को राश्टी का करण का मतलब यही होता है कि हिंदू-Muslim-See-Kisai सब आपस में है भाई मतलब अनेकता में एकता बस इतनी सी बात है कि अनेकता में एकता राश्टी समाकलन और राश्टी एकता का ततफर एक ऐसी भाव स्टितिस है जो लोगों में सभी भावों को त्याक कर संपुर रूप से अपने को एक सुद्र में बाद लेती है मतलब हम कौन से जाते दरम के फरक नहीं पड़ता हम सब क्या हैं बच्चो हम सब एक हिंदुस्तानी है पस यही भावना हमारी राष्टे एका किरल कहलाती है इसी कारण बहुत से लोग दोनों को एक समग्वा गात्मक इमोशनल इंटेग्रेशन है फिर भी राष्टे एका किरण या समाकलन एव राष्टे एकता समें द्रिष्टिकोर से अंतर है पर्थम में समपूर्ण जीवन के स्थिथी और दूसरे में केवल राजनीति केवल समाजिक स्थिथी पर बल दिया जता है अब यहाँ पर आपको थोड़ा समझना पड़ेगा यहां पर आपसे कहा जा रहा है कि कि राष्टि एकता ही किया है वच्टि एका किरण है इसमें बहुत कुछ किताबी भाज़ा में हमें निग्याना है हमें यह बस यह समझ जएए कि सभी भेदभावों को त्याग कर संपूर्ण से अपने को एक सुत्र में बाद लेना देश को मजबूत करते हैं ठीक है देश को मजबूत करेंगे देश का विकास होगा हमारे अंदर की बुराईया हमारे अंदर के आपस के लड़ाई जगड़े खतम होंगे देश का विकास है नौन दिर्मान की बोध ठीक है राश्ट का अस्तित्व तो उस समय तक नहीं हो सकता जब तक वह सोतंत राश्ण में अपनी प्रभुसत्ता बनाए रखने के लिए यह आवस्य है कि वह अपने नागरी को कि राश्टिता की सिक्षा दे तो राश्टिता राश्टिता की का क्या है बच्चों हमें एक सुत्व में बादने का कारे करता है और यह देश को एक कि रकना है और हमें साथ का सम्वान करना उचुक्सी प्रकार से अंतर राष्टर बात करी के वाया से इन अंतरह्टर बथ राश्टर बात की बात देखना है अपने देशकी सूरक च्छा century लना है वही हमार thi can't अंधर झाब ने तो तो इस वीडियो का भी खतम करना चाहिए ठीक है खतम भी हो गया बाकी आपको वीडियो कैसी लगी मुझे तो बहुत ही मज़ा है आपके साथ यह डिसकस करके और तू भी मेरी वेरी होनेश्ट हमने यह देखे और आप जब एक्जाम देने जाए तो यह शायद यह वीडियो आपको याद रहेगी क्योंक कैसी लगी मज़ा आया समझ में आया आसान से सब्दों में मुझे आपकी कमेंट का बेस अबरी से इंतजार रहेगा कमेंट करने में आपको थाहिमत करिएगा क्योंकि मुझे कमेंट से बताता है कि आपको यह वीडियो कि पसंद आया और आपने कहा तक वीडियो को देखा तो कमेंट जरूर करिएगा बाकी वीडियो कैसी लगी और आप अगला कौन से सब्जेक्स पे देखना चाते हैं वो भी बताएए उस सब्जेक्स को भी हम बनाएंगे बाकी इसमें और भी पार्ट्स बचे हैं ऐसे कर आप दो तीन वीडियो देख लेगे आपका पूरा पे मेदारी पूरा करिए दोस्तो आने दोस्तो तक शेर करिए उन्हें भी जोड़िये एक टीम बनाएए एक साथ मिलके पढ़ते हैं और बहुत अच्छा स्कूर करना इस बर तो इस वीडियो में फिलाल है दोस्तो जैहिन जै भारत अच्छे से पढ़िए मेहनत से पढ़िए और ऐसे ही समझ के पढ़िए ठीक है क्योंकि परिक्षा में वही लिख पाएंगे जो आप समझ के चलिए बहुत बहुत शुक्रिया जाहिन जा मारे दोस्तो